अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम एक्सल्स पे क्वेश्चंस करने जा रहे हैं, फ्रंट एंड rear axle. इससे पहले मैं आपको दो चीज़ें बता देता हूँ कि एक्सल्स में ज़्यादातर क्या टर्म्स इस्तेमाल किए जाते हैं। वहाँ पे आप ज़्यादातर देखोगे डेड एक्सल और लाइव एक्सल। ये मैंने ये मैंने आपको बताया भी था प्रीवियस क्लास में कि डेड एक्सल कौन सा एक्सल होता है और rear axle, ये सॉरी लाइव एक्सल कौन सा होता है। सबसे पहले rear axle मीन्स जो गाड़ी का पीछे वाला एक्सल है और front axle मीन्स फ्रंट। तो ये हो गया rear और फ्रंट। लेकिन डेड और लाइव एक्सल, डेड एक्सल वो एक्सल होता है जो उन दो व्हील्स में लगा रहता है जहाँ पे पावर ट्रांसमिशन नहीं होता है, यानी कि इंजन की जो पावर सप्लाई होती है जो व्हील्स तक पहुंचती है वो डेड एक्सल में नहीं आती है, क्योंकि डेड एक्सल में वो विदाउट पावर होता है। अब लाइव एक्सल में क्या होता है, जो इंजन का पावर होता है वो लाइव एक्सल के थ्रू व्हील्स को सप्लाई होता है। तो यह आपको याद रख लेना है, डेड और लाइव एक्सल। अब इस पे क्वेश्चन है, axle and steering system transmit dash dash to the wheel. Axle and steering system transmit power to the wheel, इसमें आएगा power. Front and rear axle system is used for, जो फ्रंट और rear एक्सल ये किस लिए इस्तेमाल किया जाता है? एक तो ये आपको पता है, एक तो लोड बियरिंग कैपेसिटी के लिए होता है, यानी कि इसमें लोड बियरिंग कैपेसिटी होती है तो ये इस पर्पज़ के लिए होता है। लेकिन अब इसमें इसके थ्रू जो हमारे पास फोर व्हीलर गाड़ी होती है उसमें front axle और rear axle दोनों में, ये हम दोनों को कह सकते हैं कि ये लाइव एक्सल्स है, तो इसमें पावर ट्रांसमिशन होता है। तो आप इसमें लिख सकते हो front and rear axle system is used for power transmission. तो दूसरे वाले में आएगा पावर ट्रांसमिशन। अब तीसरा वाला, differential mechanism enables the dash dash to move faster than inner wheel while taking a turn. अब ये बात आप ध्यान से सुन लो कि जब गाड़ी टर्न लेती है, यानी कि कोई कर्व आता है तो टर्न लेती है, चाहे लेफ्ट हो राइट हो, तो वहाँ पे डिफरेंशियल जो मैंने आपको बोला है डिफरेंशियल कहाँ पे होता है, उसका एक अहम रोल वहाँ पे नज़र आता है। अब जैसे गाड़ी टर्न लेती है वहाँ पे क्या होता है, अगर जो व्हील्स हैं, फॉर एग्जांपल आप ले लो सूमो, उसके rear व्हील में ड्राइव होता है, यानी कि पिछले वाले टायर्स में लाइव एक्सल होता है, तो वहाँ पे डिफरेंशियल भी होगा। अब जैसी गाड़ी टर्न लेती है तो टर्न अगर जो उसके पिछले पिछले वाले दो व्हील होते हैं, अगर उन दोनों में उस वक्त बराबर स्पीड रहेगी, यानी कि बराबर ट्रांस पावर ट्रांसमिशन होता है, मतलब जितना पावर लेफ्ट व्हील को मिलता है उतना ही राइट वाले व्हील को मिलता है, यानी कि पिछले वाले व्हील्स की मैं बात करता हूँ, तो वहाँ पे वहाँ पे खतरा है एक्सीडेंट होने का। तो इसलिए वहाँ पे क्या, वहाँ पे डिफरेंशियल का एक अहम रोल अदा होता है। वहाँ पे क्या होता है, जो आउटर व्हील होता है, यानी कि जब हम टर्न लेते हैं जो आउटर वाला व्हील होता है जो बाहर की ओर जा रहा है वो तेज़ी से घूमता है एज कंपेयर टू, यानी कि टर्न होता है as compare to inner wheel. जो इनर व्हील होता है, कर्व में जो इनर व्हील आता है तो वो स्लो टर्न होता है as compare to outer wheel. तो इसमें आएगा differential mechanism enables the differential mechanism enables the outer wheel, इसमें आएगा outer wheel to move faster than the inner wheel while taking a turn. जो आउटर व्हील होता है वो फास्ट टर्न लेता है as compare to inner wheel. Rear axle dash dash the weight of the vehicle body. Rear, rear axle bears the weight of the vehicle body. जो rear axle होता है वो व्हीकल का वेट भी बियर कर लेता है। अब ये पावर भी ट्रांसमिट करता है, लेकिन यहाँ पे वेट की बात आ रही है तो बियर्स यानी कि बर्दाश्त कर लेता है, होल्ड कर लेता है, होल्ड भी लिख सकते हो। The central portion of the front axle is made of, इसमें आएगा सीधा I section. जो सेंट्रल पोर्शन होता है front axle का वो I section का बना रहता है। The end of the front axle is mounted is mounted with stub axles, kingpin, piston ring, axle shaft. तो इसमें आएगा stub axles. The end of the front axle is mounted with stub axles, A part. अब तीसरा वाला, what kind of load does the axle take due to the load of the vehicle? What kind of load does the axle take due to the load of the vehicle? Bending load, friction load, torsion load, none of these. तो इसमें आप लिखोगे, इसमें बेंडिंग लोड भी है और टॉर्शन लोड भी है। एक्चुअली ये दोनों वहाँ पे ये इफेक्ट में आते हैं, तो आप वहाँ पे लिखोगे इसका answer bending load. Torsion load भी होता है, इसका भी इफेक्ट होता है एक्सल पे, तो आप लिखोगे बेंडिंग लोड। अब इसके बाद हम कर लेंगे steering steering and suspension mechanism पे।